हेलो दोस्तों, मैं प्रियंका exam preparation के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। डे वाइज सीरीज़ में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं भारत की जनजातियाँ। सारी जनजातियों के बारे में पढ़ेंगे, उन जनजातियों से रिलेटेड जो भी स्थान है उनके बारे में जानेंगे। देखिए, जो डे वाइज सीरीज़ है ये UPPSC के सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि दोपहर एक बजे आती है। अभी आप लोग हाल ही में देख रहे हैं, एग्ज़ाम डेट भी आ चुकी है, आर ओ आर ओ की डिक्लेयर कर दी गई है। 11 फरवरी को एग्ज़ाम है और इतने कम समय में आपको प्रिपरेशन के लिए latest trend और pattern पर ध्यान देना पड़ेगा। तो ये जो जीएस की क्लासेस हैं ये आप रेगुलर करते रहिए, डे वाइज सीरीज़ को फॉलो करते रहिए। इसके साथ साथ आर ओ आर ओ 2023 के लिए रात को 9 बजे previous year question series आ रही है, जिसमें सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन कंप्लीट कराए जा रहे हैं। अब ये जो डे वाइज सीरीज़ है ये UPPCS pre exam के लिए, APS और आर ओ आर ओ तीनों के लिए ही बहुत ही महत्वपूर्ण है, कोई भी क्लास मिस मत कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हमें पढ़ना है भारत की जनजातियों के बारे में, जो भी प्रमुख जनजातियां हैं उनसे रिलेटेड तथ्य मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले देखिए, Tharu जनजाति दी गई है। यह Tharu जनजाति उत्तराखंड के नैनीताल जिले से उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के तराई क्षेत्र में निवास करती है। तो इसका निवास स्थान उत्तराखंड के नैनीताल जिले से लेकर के उत्तर प्रदेश का जो गोरखपुर वाला क्षेत्र है, यहाँ पर जो तराई रीजन है, तराई बेल्ट है, वहाँ पर इसका निवास स्थान है और ये हिंदू धर्म को मानते हैं। ये Tharu जनजाति ही है जो दीपावली को शोक के पर्व के रूप में मानती है, मतलब दीपावली को ये शोक के रूप में मनाते हैं और इनमें संयुक्त परिवार की प्रथा है। Tharu किरात वंश के माने जाते हैं और यह जो Tharu जनजाति है उत्तराखंड की सबसे बड़ी जनजाति है। तो ये हो गया Tharu जनजाति के बारे में। अब बात करते हैं Bhutia जनजाति। यह जनजाति उत्तराखंड की पहाड़ियों में एवं उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्रों में निवास करती है। निवास स्थान ही मिलाने के लिए आते हैं प्रश्न में, तो आपको सबसे पहले तो निवास स्थान जानना है। Bhutia मंगोल प्रजाति के होते हैं। देखिए, Tharu किरात वंश के थे और ये मंगोल प्रजाति के हैं। Bhutia जनजाति ऋतु प्रवास करती है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। और ये जनजाति सिक्किम, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा में पाई जाती है। ये भी स्थान आपको याद रखना है। या भी ऋतु प्रवास करते हैं। तो Bhutia जनजाति यहाँ भी पाई जाती है, जैसे सिक्किम, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा में। उसके अलावा आप देखेंगे उत्तर उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र। आगे बढ़ते हैं जौनसारी जनजाति। ये उत्तराखंड में स्थायी निवास करने वाली कृषक जनजाति है। इनमें बहुपति विवाह प्रथा पाई जाती है। ये इससे रिलेटेड तथ्य हो गया। अब बात करते हैं बुक्सा जनजाति की। यह जनजाति उत्तराखंड के नैनीताल, पौड़ी एवं गढ़वाल जिले में मुख्य रूप से और उत्तर प्रदेश के कुछ भागों में पाई जाती है। इन जनजातियों में अनुलोम व प्रतिलोम विवाह प्रचलित है और बुक्सा जनजाति राजपूत वंश से संबंधित है।
इसके बाद नेक्स्ट है Raji. यह जनजाति उत्तराखंड में पाई जाती है। स्थानीय रूप से इन्हें बनरौत भी कहा जाता है और इनका धर्म हिंदू है। इन इन जनजातियों में कृषि की जो झूमिंग प्रथा है वो प्रचलित है। झूमिंग कृषि आप सभी को पता होगी, अलग अलग स्थान पर इसके अलग अलग नाम हैं, जैसे कि रे हो गई, दीपा हो गई, ठीक है अलग अलग नाम लिए जाते हैं इनके। झूम कृषि भी कहीं कहीं बोली जाती है। क्या होता है यहाँ पर ये एक स्थान पर रहते हैं, खाना बदोश जैसा जीवन होता है, तो जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर कुछ टाइम के लिए कृषि करते हैं, उसके बाद वहाँ पर क्या करते हैं, उस जगह को वहाँ पर जला दिया जाता है और उसके बाद वो कहीं दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। तो इस प्रकार की कृषि जो होती है वो झूमिंग प्रथा के अंतर्गत आती है। तो ये जो Raji जनजाति है ये उत्तराखंड में पाई जाती है, इस प्रकार की कृषि करती है। इसके अलावा जो भी जनजाति आप पढ़ रहे हैं उसके निवास स्थान ज़रूर याद रखिए। पहले तो भारत की जनजाति पढ़नी, फिर इसमें यूपी से रिलेटेड भी जनजाति पूछी जाती है कि किस स्थान पर निवास करते हैं और मैच करने के लिए आ जाता है। तो सबसे पहले आप भारत में देखिए कहाँ पर निवास करें, फिर उत्तर प्रदेश में भी पढ़ना रहेगा। अब बात करते हैं खरवार जनजाति की। अब ये जो खरवार जनजाति उत्तर प्रदेश के देवरिया, बलिया, गाजीपुर, वाराणसी और सोनभद्र जिलों में निवास करती है। निवास स्थान कहाँ है खरवार का? देवरिया, बलिया, गाजीपुर, वाराणसी और सोनभद्र। ये स्वभाव से अत्यंत क्रोधी और शारीरिक रूप से मजबूत होते हैं। यह उत्तर प्रदेश की दूसरी बड़ी जनजाति है और यह जनजाति कर्मा नृत्य करती है। देखिए यूपी जीके में ऐसे प्रश्न बहुत बार पूछे गए हैं, तो आप इन फैक्ट्स को यहाँ भी ना छोड़ें जो वहाँ पर आपको दिक्कत हो। तो क्या है ये कर्मा नृत्य करती है जनजाति खरवार, और इससे रिलेटेड स्थान कौन सा है? देवरिया, बलिया, गाजीपुर, वाराणसी और सोनभद्र। दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है उत्तर प्रदेश की। अगली जनजाति है गद्दी। यह जनजाति पश्चिमी हिमालय की धौलाधार श्रेणी जो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा तथा चंबा आदि जिलों में निवास करती है। धौलाधार श्रेणी में गद्दी जनजाति प्राचीन जनजाति है जिसकी जनसंख्या डेढ़ लाख से अधिक है। गद्दी स्वयं को गढ़वा अर्थात राजस्थान शासकों के वंशज मानते हैं और धोला धौलाधार श्रेणी की मुख्य जनजातियों में गद्दी, लद्दाखी, गुज्जर, बकरवाल, लाहौली, बारी ये सब प्रमुख हैं। कौन कौन से? गद्दी, लद्दाखी, गुज्जर, बकरवाल, लाहौली, बारी ये सारे। तो गद्दी के बारे में पढ़ लिया। अब ये Gond जनजाति है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये गोंडवाना लैंड के मूल निवासी हैं, जिस कारण इन्हें Gond कहा जाता है। और यह जनजाति समूह बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, एमपी, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना वाला भी भाग और गुजरात, इन सभी जगहों पर ये पाई जाती है। फिर से देख लीजिए, बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में पाई जाती है, गुजरात में भी। ये लोग मुख्यतः आखेट और मछली पर निर्भर रहते हैं। आखेट का मतलब क्या होता है? शिकार और मछली, इन पर निर्भर रहते हैं। Gond जनजाति स्थानांतरित कृषि, यही है स्थानांतरणी कृषि, एक जगह रहते हैं फिर दूसरी जगह चले जाते हैं, स्थानांतरण करते रहते हैं, इस कृषि को भी करते हैं। और Gond लोग जो होते हैं ये कम वस्त्र पहनते हैं, परंतु स्त्रियों के आभूषण, स्त्रियों को क्या होता है, आभूषण पहनने का शौक होता है। पशु बलि इनकी महत्वपूर्ण प्रथा है। Gond जनजाति समूह उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनजाति समूह है। ठीक है, सबसे बड़ा जनजाति समूह कौन सा हो गया? Gond हो गया। अब पढ़ते हैं भील के बारे में। देखिए जो Gond है, Gond जनजाति उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति समूह, दूसरा सबसे बड़ा खरवार, दोनों याद रखिएगा। अब भील की बात करते हैं तो ये जो भील शब्द है इसकी उत्पत्ति हुई है तमिल भाषा का एक शब्द है बिलकुवर, इससे हुई है। इसका अर्थ होता है धनुषकारी। यह प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड प्रजाति के हैं और ये जनजाति भारत के गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक, त्रिपुरा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और इसके साथ साथ राजस्थान प्रांतों में भी ये निवास करते हैं। भीलों की संस्कृति में घूमर नृत्य बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, घूमर नृत्य, ठीक है, भील में। अगला है Santhal. घूमर नृत्य आपने देखा होगा, ये राजस्थान में बहुत ज़्यादा सुना है, गंगौर, घूमर, तो ये भील जनजाति समूह की महिलाएं होती हैं जो इसको करती हैं। अगली जनजाति है Santhal. ये जनजाति जो है Santhal परगना क्षेत्र के मूल निवासी रहे हैं और इसी की वजह से इनका नाम Santhal है, ठीक है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार Santhal लोग बिहार, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड और उड़ीसा में निवास करते हैं। इनकी शारीरिक रचना द्रविड़ लोगों से मिलती है और इनका मुख्य आहार क्या है? चावल। चावल इनका भोजन है। अगली जनजाति पढ़ना है Munda. या जनजाति झारखंड, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, उड़ीसा और बिहार राज्यों में निवास करती है। सारे राज्य याद कर लीजिए। और ये जनजाति अनेक त्यौहार मनाती जिसमें फागे, भागे, फागू, कर्मा, सरहुल, सोहराई, ये सारे नृत्य आपको याद रखने हैं। ये सारे Munda जनजाति के लोग मनाते हैं। इसके साथ साथ सरहुल त्यौहार मार्च अप्रैल माह के दौरान मनाया जाता है और यह एक तरह का फूलों का त्यौहार होता है। तो Munda जनजाति का निवास स्थान पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, उड़ीसा और बिहार है। ये कौन-कौन से त्यौहार मनाते हैं? भागे, फागू, कर्मा, सरहुल और सोहराई, ठीक है। अब इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया। आगे बढ़ते हैं। कोरबा जनजाति है। ये जनजाति मुख्यतः झारखंड और छत्तीसगढ़ में पाई जाती है। कौन सी? कोरबा। यह जनजाति मुख्यतः जंगली कंदमूल एवं शिकार पर निर्भर है और कोरबा कृषक भी होते हैं। तो ये किस पर निर्भर है? एक तरह से आखेट कहिए, शिकार करते हैं और जंगली कंदमूल पर निर्भर करते हैं, पेड़ पौधे से प्राप्त जो इनका भोजन होता है।
कृषक हैं ये, कृषि कार्य भी करते हैं। आगे बढ़ते हैं कोल जनजाति, ये बिहार, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। यहाँ पर देखिए महाराष्ट्र भी है, तो किसमें कौन से राज्य में कौन सी जनजाति पाई जा रही है ये याद रखना है, इनका क्षेत्र याद रखना है। तो कोल जनजाति बिहार, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में निवास करने वाली जनजाति है और इसका प्रमुख व्यवसाय कृषि है। देखिए मैं इसलिए बार बार रिपीट करके बोल रही हूँ कि वीडियो सुनने से भी आपको कुछ चीज़ें याद हो जाएंगी और जब दोबारा रिपीट करके आप शॉर्ट नोट्स अगर बना लेंगे तो कभी नहीं भूलेगा। और इन टॉपिक को छोड़ के नहीं जाना, एक भी प्रश्न आता है, एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। अब पढ़ेंगे मंगानियर जनजाति के बारे में। राजस्थान के रेगिस्तानों में निवास करने वाली ये मुस्लिम जनजाति है और यह जनजाति अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात है। पाकिस्तान के सिंध प्रांत में भी काफ़ी संख्या में ये मंगानियर पाए जाते हैं। नेक्स्ट पढ़िए Khasi जनजाति। Khasi जनजाति मुख्यतः उत्तर पूर्वी राज्य जैसे मेघालय, असम, मिजोरम, खासकर मेघालय में यहाँ पर निवास करती है, झूमिंग कृषि करते हैं ये लोग। टोडा याद रखिए जनजाति नीलगिरी की पहाड़ियों पर निवास करती है, इसका निवास स्थान पूछा जाता है। इन्हें टोडी और टुडा के नाम से भी जाना जाता है। टोडी और टुडा नाम आपने जान लिया। इन लोगों का दावा है कि ये आर्यों के वंशज हैं और इनका मुख्य व्यवसाय पशुचारण है। टोडा जनजाति में भी क्या होता है, बहुपति विवाह प्रचलित है। ठीक है, ये याद रखिएगा आप लोग। तो टोडा जनजाति हो गई, Khasi हो गई, मंगानियर हो गई। नेक्स्ट पढ़नी है जारवा जनजाति। ये भारत की सर्वाधिक आदिम जनजाति जारवा है और यह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के दक्षिणी अंडमान द्वीप और मध्य अंडमान द्वीप पर रहती है। ठीक है, इनके आवासीय क्षेत्रों को मानवीय गतिविधियों के लिए निषिद्ध घोषित कर दिया गया है। जनजाति इनकी जो सभ्यता, इनकी संस्कृति है, उसको बचाने के लिए ऐसा किया गया है। भारत में Aunj जनजाति है ये अंडमान और निकोबार के जो छोटा लिटिल अंडमान है ना, इस आइलैंड पर, इसके पश्चिमी हिस्से में अधिवासित हैं ये। इसके साथ साथ देखिए शोम्पेन सेंटिनेलीज ये जनजाति भी अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है। तो अंडमान निकोबार की जो भी जनजातियाँ हैं इनको याद रखिए। कौन कौन सी हो गई, सबसे पहले हम लोगों ने जारवा पढ़ ली, Aunj जनजाति हो गई, इसके साथ शोम्पेन हो गई और सेंटिनेलीज। ठीक है, ये सारी आपको याद रखनी है। नागा जनजाति क्लियर हो रहा है, ये नागालैंड में मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश की जनजाति है। नागा जनजाति भी क्या करेंगे, झूमिंग कृषि, और ये नग्न अवस्था में रहते हैं। देखिए जितने भी आप उत्तर पूर्वी राज्यों की तरफ देखेंगे ना, जो जनजाति ज़्यादातर झूमिंग कृषि करते हैं, तो इनसे आपको मैच करने में आसानी रहेगी। आगे बढ़ते हैं झारखंड। झारखंड की अन्य जातियों में, जनजातियों में देखेंगे उरांव, हो, भूमिज, खडिया, सोरिया, बिरहोर, खोंड, खरवार, असुर, बैगा और तमरिया, सारे प्रमुख है, सबके सब रट लीजिए। उरांव, हो, भूमिज, खडिया, सोरिया, बिरहोर, खोंड, खरवार, असुर, बैगा और तमरिया, ये सारी कहाँ की, झारखंड की हैं।
राजस्थान की प्रमुख जनजाति में कौन कौन आ जाएगी? भील, मीणा, सहरिया, गरसिया, दमोर, पटेलिया। देखिए सारी जनजाति एक पास दे दी गई है और आसानी होगी आपको याद करने में। तो झारखंड हो गया, राजस्थान हो गया। अब देखते हैं वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और पुदुचेरी, इन जगहों पर क्या है, जनजाति समुदाय नहीं पाया जाता। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भूलिएगा नहीं, याद कर लीजिए। सरहुल त्यौहार झारखंड क्षेत्र के, माफ़ कीजिएगा, झारखंड क्षेत्र के उरांव, Munda और हो, इन जनजातियों द्वारा मनाया जाता है। तो सरहुल त्यौहार पूछा भी गया है किनके द्वारा मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट, झारखंड क्षेत्र के उरांव, Munda और हो जनजातियों द्वारा मनाया जाता है। यह प्रत्येक वर्ष हिंदू कैलेंडर के प्रथम माह क्षेत्र में मनाया जाता है। और यह जो त्यौहार है ये प्रत्येक वर्ष जो हिंदू कैलेंडर होता है उसके हिसाब से पहले माह में मनाया जाता है। सरहुल से तात्पर्य है वृक्षों की पूजा और यह जनजातियों की प्रकृति से समीपता को प्रकट करता है, इसलिए यह त्यौहार मनाया जाता है। तो सरहुल त्यौहार भी याद रखिए और किसके द्वारा मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है, पूरे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, आपको सारे तैयार करने हैं। अब जनजातियों से रिलेटेड और भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है, उसको भी देख लेते हैं। संथालों में विवाह को बापला या फिर बुपला कहा जाता है। संथालों में वर पक्ष की ओर से वधु पक्ष को दिया जाने वाला वधु मूल्य पोन कहलाता है। तो अगर आपसे पोन पूछा जाए तो अब आप बता लेंगे। शादियां तोड़ी भी जा सकती है, इस मामले में स्त्री पुरुष दोनों को समान अधिकार प्राप्त है। बिटलाहा संथाल समाज में सबसे कठोर सजा है और यह एक प्रकार की सामाजिक बहिष्कार प्रथा होती है। फिर बात करते हैं बोडो जनजाति या नृजाति और बहुभाषी समुदाय है जो भारत के उत्तरी पूर्वी उत्तर पूर्वी की Garo पहाड़ियों में पाई जाती है। कौन सी? बोडो। नेक्स्ट है उरांव जनजाति। ये जो उरांव जनजाति है इसका युवा गृह धुमकरिया कहलाता है। उरांव जनजाति में समगोत्री विवाह निषिद्ध है, मतलब समान गोत्र में विवाह नहीं हो सकता। उरांव समाज में बाल विवाह की प्रथा नहीं है। इसमें विवाह प्रस्ताव वर पक्ष के सामने रखा जाता है और इस विवाह में वर पक्ष को वधु मूल्य देना पड़ता है। उरांव गांव की मुखिया महतो कहलाता है और उरांव की पंचायत को पंचोरा कहा जाता है। ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट, पढ़ते चलिए। सहरिया जनजाति राजस्थान की जनजातियों में से एक है और इनकी सर्वाधिक संख्या बारह जिले में है। भारत में जनजातियों के निर्धारण के लिए उनके सांस्कृतिक विशेषीकरण और विभिन्न आवास को आधार बनाया जाता है। त्रिपुरा राज्य में हलाम, नोटिया जनजाति मुख्य रूप से पाए जाते हैं। उरांव जनजाति कुडुख बोली बोलते हैं, इनकी बोली याद रखिए। कुडुख द्रविड़ परिवार की शैली है। और झारखंड में बत्तीस जनजातियों में से आठ जनजातियां आदि जनजाति समूह में आती हैं। इनमें असुर है, बिरहोर है, बिराजिया है, कोरवा है, परहिया है, इसको बैगा भी बोलते हैं, साबर, माल, पहरिया, सौरिया और पहरिया शामिल हैं। झारखंड की कुल जनसंख्या का सत्ताईस प्रतिशत भाग जनजातियों का है और वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार आदिम जनजातियों की संख्या कितनी है? 2.23 लाख है।
जारवा जनजाति अंडमान निकोबार द्वीप समूह की मैंने बताई प्रमुख जनजाति है और यह जनजाति दक्षिण एवं मध्य अंडमान द्वीपों के पश्चिम, पश्चिमी तटों पर पाई जाती है। अगला फैक्ट है, कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति कौन सी? खैरवार है। क्योंकि कत्था को खैर भी कहा जाता है, इसलिए माना जाता है किसी के नाम पर इनका नाम खैरवार पड़ा है। और खैरवार हम लोगों ने पढ़ा उत्तर प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। तो यहाँ तक हमने जनजातियों से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़े। भारत की जो प्रमुख जनजाति हैं वो भी मैंने आपको समझाने का प्रयास किया। इन सारी जनजातियों को याद करिए, इनका निवास स्थान और इसके साथ साथ इनसे रिलेटेड जो फैक्ट हैं सभी से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो वीडियो आप दो चार बार रिपीट करके पढ़ेंगे, आसानी से आपको याद हो जाएगा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। ऐसे ही और वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहेंगे। तो अच्छे से पढ़ते रहिए, प्रिपरेशन करते रहिए, बहुत ही कम समय है आपके एग्जाम को। ऐसे ही और टॉपिक के साथ मिलते हैं अगली क्लास में। धन्यवाद।